Hello my dear student, welcome to K K Chauhan vision. मैं आपके सामने आज क्वेश्चन लेके आई हूँ। पहले से, पहले भी हमने क्वेश्चन किया हुआ है सूक्ष्म जीवों से होने वाले रोग, तो अब उसी का सेकंड पार्ट है सूक्ष्म जीवों से होने वाले रोगों से बचने के लिए साधारण व सरल उपाय क्या है। What are the simple and easy precautions to remain free from the disease caused by microorganism. तो पहला जो पॉइंट हम बोलेंगे कि जो पेशेंट है ना, जो रोगी व्यक्ति है, इन्फेक्टेड पर्सन है, उसको हेल्दी पर्सन से दूर रखना चाहिए। रोगी व्यक्ति को स्वस्थ व्यक्ति से अलग रखकर, to keep the infected person away from a healthy person. रोग प्रतिरोधी टीके लगवाकर बाय वैक्सीनेशंस, पीने वाले पानी को उबालकर by to to boiled water before drinking, अपने आसपास की सफाई रखकर by keeping our surrounding neat and clean, मक्खी और मच्छरों पर नियंत्रण रखकर, ठीक है, अगर वो आते हैं तो उनको हम जो इंसेक्टिसाइड है वो डाल के इनको मार देना चाहिए। तो इसको हम जो भी कह सकते हैं कि उनकी ग्रोथ को चेक कर लेना चाहिए, ठीक है, by keeping check on the growth of mosquito and house flies. साफ सुथरे वॉश्ड कपड़े साफ धुले हुए वो पहनने चाहिए, ठीक है। और कूड़ा करकट जो है और अपशिष्ट पदार्थ जो है उनको उनको जो ऐसे डस्टबिन में डालना चाहिए जिनके ऊपर ढक्कन हो। फिर कीटनाशकों का छिड़काव करेंगे ताकि हमारे इर्द गिर्द जो है कीट है, कवक है, रोगाणु है, वो जो है पनप ना सके और उनका खात्मा हो सके, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन, सूक्ष्म जीवों से होने वाले रोगों से बचने के साधारण व सरल उपाय कौन-कौन से हैं। तो ये आप क्वेश्चन आसानी से याद कर सकते हो। Thanks for watching this video.